Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आशा करती हूँ आप सबको वीडियो पसंद आएगा। क्लास स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा, इससे आपको हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों, आज का हमारा पहला प्रश्न है, एशिया क्रिकेट कप 2022 का विजेता कौन सा देश रहा? Option A Pakistan, B Bharat, option C Bangladesh और ऑप्शन डी श्रीलंका। दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी श्रीलंका। अगला प्रश्न है, किस देश ने हाल ही में खुद को परमाणु संपन्न देश घोषित किया है? ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया, बी उत्तर कोरिया, सी जापान और डी श्रीलंका। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी उत्तर कोरिया। उत्तर कोरिया ने हाल ही में खुद को परमाणु संपन्न देश घोषित किया है। अगला प्रश्न है, भारत के औद्योगिक उत्पादन में जुलाई 2022 के समय वार्षिक आधार पर कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई? Option A 2.4 percent, option B 8.4 percent, C 0.4 percent और ऑप्शन डी है 1.4 परसेंट। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 2.4 परसेंट। भारत के औद्योगिक उत्पादन में जुलाई 2022 के समय वार्षिक आधार पर 2.4 परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई। अगला प्रश्न है, नेशनल पीनट डे सितंबर में किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए 13 सितंबर, ऑप्शन बी 11 सितंबर, ऑप्शन सी 10 सितंबर और ऑप्शन डी 8 सितंबर। दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 13 सितंबर। नेशनल पीनट डे 13 सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस लंबी कूद एथलीट ने golden fly series Liechtenstein athletics meet में जीत हासिल की? ऑप्शन ए है अविनाश साबले, बी है जेस्विन एल्ड्रिन, सी है प्रवीण पाल और डी है डीपी मनु। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी जेस्विन एल्ड्रिन।
अगला प्रश्न है, इन इनक्यूब के दूसरे संस्करण में किस इंस्टीट्यूट को सर्वोच्च पुरस्कार मिला? Option A IIT Chennai, option B IIT Madras, option C IIT Mumbai और option D IIT New Delhi. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option B IIT Madras. InCube के दूसरे संस्करण में आईआईटी मद्रास को सर्वोच्च पुरस्कार मिला। अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट सत्रह के किस तीसरे स्टील्थ युद्धपोत को मुंबई में हाल ही में लॉन्च किया गया है? Option A Taragiri, option B Saragiri, option C Gargiri और ऑप्शन डी अशोकगिरी। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए तारागिरी। अगला प्रश्न है, शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? ऑप्शन ए रूस, बी उज्बेकिस्तान, सी चीन और ऑप्शन डी ताजिकिस्तान। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी उज्बेकिस्तान। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय दक्षिण दक्षिण सहयोग दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 10 सितंबर, ऑप्शन बी 13 सितंबर, ऑप्शन सी 12 सितंबर और ऑप्शन डी 11 सितंबर। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 12 सितंबर। हमारा आज का लास्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय मंत्रालय राष्ट्रीय धातुकर्मी पुरस्कार प्रदान करता है? ऑप्शन ए इस्पात मंत्रालय, ऑप्शन बी विद्युत मंत्रालय, ऑप्शन सी गृह मंत्रालय और ऑप्शन डी नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए इस्पात मंत्रालय। इस्पात मंत्रालय राष्ट्रीय धातुकर्मी पुरस्कार प्रदान करता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।